सुपर नेपियर बाजरे से होगी किसानों की 101 परसेंट चारे की समस्या खत्म। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें किसान भाई। नमस्कार भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel arjun ahlawat में। भाइयों, ये बाजरे की वैरायटी है सुपर नेपियर, और इस वैरायटी की खास बात यह है कि इससे चारे की समस्या ख़त्म हो जाएगी। आमतौर पर किसानों के सामने सबके आज के टाइम में चारे की समस्या बहुत ज़बरदस्त है कि चारा नहीं हो पाता और कभी आवारा पशुओं का भी ज़्यादा नुकसान रहा है चारे में। तो भाइयों, ये जो सुपर नेपियर है इसके बेस्ट पार्ट ये हैं, एक तो इसमें कंटिन्यू है, जैसे और बाजरे की वैरायटी आती है मोड़ने वालों की तो उसमें कांटे रहते हैं, और एक ये बहुत ही नरम है और हाईली न्यूट्रिशन है, मतलब इसमें सभी पोषक तत्व हैं जितने हमारे पशुओं को चाहिए। और एक खासियत और लगी भाइयों इसकी, ये जो है ये हमने जनवरी में बोया था और जनवरी में बोने के बावजूद इसका ज़बरदस्त फुटाव आया और ज़बरदस्त तरीके से ये हुआ। आप देख सकते हैं जैसे ये गन्ने के तरह होता है और इसमें मिठास भी होता है भाइयों, और ये बहुत ही अच्छा खड़ा है और ये नरम है। मेन बात यह है इसकी, ये सबसे ये नरम चारा है, इसे अच्छे से खाते हैं, मोटा होने के बावजूद नरम है। जो पहले क्वालिटी आई थी एक, वो एक उसमें समस्या सबसे बड़ी ये थी, जो पहले था उस टाइम पे हमने बोई नहीं थी, वो बहुत ही मतलब ध्यान दे के बोई ये वैरायटी और सर्च करके बोई कि उसमें एक तो कांटे की समस्या थी बहुत ज़बरदस्त, उसमें कांट बहुत था और वो आदमी के हाथों पैरों को नुकसान पहुँचावे थी ज़्यादातर, और इसमें कांटे की समस्या नहीं, सबसे बड़ी बात ये होगी। तो इससे एक तो ये नरम है उससे, और इसमें हाईली न्यूट्रिशन होने के साथ साथ इसे अच्छी तरह से खाते हैं पशु। और आप देख सकते हैं जनवरी 25 जनवरी के आसपास हमने ये लगाई थी और इसका प्रदर्शन देखिए कितना ज़बरदस्त है, जबकि एक बार इसे हम काट चुके हैं और सारा ये बहुत ही अच्छा खड़ा ज़बरदस्त तरीके से। तो किसान भाइयों, चारे की समस्या को यही ख़त्म करेगा बाईडाई। और जहाँ भी अपने आसपास मिले, अब तो सुपर नेपियर मिल रहा है, बोना सुपर नेपियर ही है। सुपर नेपियर की एक खासियत है कि इसमें कांटी नहीं ऊपर, और ये बहुत ही नरम चारा होता है। और इसका एड भी ये देखो कितना ज़बरदस्त है, ये देख सकते हैं आप, और ये काफ़ी नरम है।
और इसे पशु जो है हमारे वो चाह के खाते हैं। और जनवरी में बोने के बावजूद भी इसका बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा। और मैं आपको दिखाता हूँ जो हमने अभी बुआई करी। देख सकते हैं भाइयों, इसकी हमने अभी दस दिन पहले बुआई की, उसके बाद बारिश भी यहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से हुई और ये अपना अच्छे से फुटाव करने लगा और बहुत ही शानदार ये जम के आ रहा बाजरा। और सबसे अच्छी बात है कि इसकी बुआई जैसे हम गन्ने की बुआई करते हैं उसी तरीके से इसकी बुआई होती है। और ये इस तरीके से अपना चल पड़ा। और आगे जहाँ से हम लाए थे भाइयों इसे, उन्होंने बताया कि एक बीघा ये सुपर नेपियर जो आप बुआई कर दोगे जब ये चल जाएगा अच्छे से, तो एक बीघा ये हमारे दस पशुओं को काफ़ी रहता, दस पशु आराम से इसे खा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं भाइयों इसकी बुआई करी, और जबकि इसमें पानी भरा ही रहा उस टाइम पे, क्योंकि सूखे में बोया था थोड़ा सा, उस टाइम पे पानी निकाल दिया था, उसके बाद बारिश होगी और ज़बरदस्त तरीके से इसमें पानी का भराव रहा। ये तो आप देख सकते हैं में काई भी जम रही है जगह जगह, और ये अपना निकल रहा है। देख सकते हैं भाइयों इस तरीके से अपना ये ज़मीन में से निकलता जा रहा और बहुत ही अच्छा जमा हुआ है इसका। मेन बात यह है भाइयों कि किसानों के सामने जो समस्या रहती है चारे की, उसे दूर कर देगा ये। और इसमें एक कांटी नहीं है, आपको बताऊं मैं, क्योंकि कांटी हाथों को चीर देती है अच्छी, बहुत अच्छी तरह, और वो उसमें किसान परेशान ही रहता और उसे पशु भी अच्छी तरह नहीं खाते, और इसे पशु बहुत चाह के खाते हैं, क्योंकि हमने इसका ट्रायल लिया था। वो जो हमने जनवरी में बोया था उसे एक बार कटिंग करके पशुओं को दिया, और जबकि उस टाइम पे तो हरे गोले भी चल रहे थे, लेकिन उसे गोलों से भी अच्छा खाया सभी पशुओं ने। तो किसान भाइयों, आगे चारे की समस्या को दूर करने के लिए थोड़ा बहुत चाहे कोई एक पाव लगा के देख ले, शुरू में आधा बीघा लगा ले, एक बीघा लगा ले, उससे किसानों को तजुर्बा हो जाएगा इसका। ये बोनी भाइयों सुपर नेपियरी वैरायटी, एक वो उसमें वो भी आ रही है, वो भी हमारे पास खड़ी, मैं दिखाऊंगा, चेरी बोलते हैं। तो यहाँ से देख सकते हैं आप, ये पहले चेरी बोई थी, लेकिन इसमें कांट बहुत है भाइयों इस चेरी में। ये भी मोड़ने वाली चेरी है जिसे कह देते हैं। तो ये तो हमारी समझ में इतने आई नहीं, तो फिर अब ये लाए थे भाइयों और इसका हमने रिजल्ट ले लिया। और इसमें हाईली न्यूट्रिशन है। पशुओं को अगर हम आ, इसके साथ दाना वाना ना लगावें और इसे डायरेक्ट बिकवावें तो जब भी ये पूर्ति करता रहे पशुओं की। तो मेरा तो किसान भाइयों से ये अनुरोध है कि मेरा अपना अनुभव है इसके बारे में भाई, जनवरी में अगर कोई इतना अच्छा प्रदर्शन कर रही वैरायटी, तो देख सकते हैं भाइयों जनवरी में बुआई के बाद भी, ये जनवरी में बोया था हमने, उसके बुआई के बाद भी कितना अच्छा इसका झुंड बन के आया। और एक बार इसे काट के हम खिला चुके।
देख सकते हैं कि मोटाई कितनी अच्छी ले रहा है। और सबसे मेन बात है कि इसमें कांट नहीं है, तो किसान भाई इसे ज़रूर बोवें, जहाँ से भी आसपास से मिल जा, तो उससे किसान भाइयों की चारे की समस्या हंड्रेड वन परसेंट दूर हो जाएगी। और इसमें अगर आवारा पशु भी थोड़ा बहुत चुग दे तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये बहुत अच्छे हो जाता है। और देख सकते हैं भाइयों, ये हमने वैसे ही भीड़ बहुत कम जगह में को अपना लगा दिया था। इधर वैसे ही ये खड़े हैं लिप्टिस वगैरह के पेड़ और उधर गन्ने गन्ना खड़ा, तो ये थोड़ी सी जगह बच रही थी तो इसमें ही गाड़ दिया था, उसमें भी इसका प्रदर्शन ज़बरदस्त है। किसान भाइयों, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अगर कोई कमी रह गई हो तो मुझे कमेंट के माध्यम से बताएं, मैं उसमें सुधार करूंगा। और भाइयों वीडियो पूरी देखें, उससे ही सब कुछ समझ में आता। धन्यवाद।